Hello friends, welcome to Jarvis campus. आज हम बात करने वाले graphical representation of group data के बारे में। तो कि यहाँ पे आपको Graphical representation के बारे में जब बात करने वाले तो आपके माइंड में पहले तो क्या आ रहा होगा, तो कि एक ग्राफ पेपर आ रहा होगा, फिर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दिख रहे होंगे, और आपको ये भी पता चल रहा होगा कि यहाँ पे हमें कुछ कोई ना कोई कर्व मिलेगा, राइट। तो ये जो कर्व मिल रहा है यहाँ पे, तो वो कर्व को हम क्या बोलेंगे, ये कर्व को हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व भी बोल सकते हैं, या तो फिर उसको हम ओजाइव बोल सकते हैं, राइट। यहाँ पे आपको पता होगा तो कि एक्स एक्सिस और ये जो वाई एक्सिस है उसके ऊपर हमें क्या डिनोट करने वाले हैं, वो यहाँ पे पहले तो ओजाइव के जो दो टाइप्स है उसके ऊपर से हमें यहाँ पे पता चलेंगे। तो कि कौन से दो टाइप्स है, तो कि एक मोर देन वाला ग्राफ और एक लेस देन वाला ग्राफ। यानी कि ये मोर देन वाला ग्राफ क्या होगा और लेस देन वाला ग्राफ क्या होगा, वो अभी बात करते हैं। तो कि सबसे पहले मोर देन वाले ग्राफ के बारे में बात करें। यहाँ पे मोर देन वाला ग्राफ जब हम ले रहे तो यहाँ पे सबसे पहले जो वाई एक्सिस है उसके ऊपर तो हम सी एफ को ही डिनोट करेंगे, यानी कि क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। और जो यहाँ पे एक्स एक्सिस है उसके ऊपर क्या आएगा, तो कि उसके ऊपर हमारा लोअर लिमिट आएगा, राइट। यानी कि मोर देन वाला ग्राफ अगर हम यहाँ पे ड्रॉ करने वाले हैं तो उसका जो कर्व है कुछ इस तरह से हमें दिखेगा, ठीक है। फिर अगर लेस देन वाले ग्राफ के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो वाई एक्सिस है उसके ऊपर हमें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी लेंगे, पर जो एक्स एक्सिस है उसके ऊपर हम क्या लेंगे, अभी यहाँ पे अपर लिमिट लेंगे। और उसके ग्राफ के बारे में बात करें तो उसका जो ग्राफ होगा यानी कि उसका कर्व जो होगा वो कुछ इस तरह से हमें मिलेगा, राइट। तो यहाँ पे हमने जो groupdata पढ़े थे उसके Graphical representation के बारे में जो भी पढ़ना था वो हमने यहाँ पे पढ़ लिया। Thank you.